अस्सलाम अलेकुम दोस्तो आज हम आपके लिए लिए क्यायन यो रेसिपी मेरे गुलाबो के अंदाज में यह है पालक पनीर और आज हम आपके साथ इसके hidden spices शेयर करेंगे मेरे गुलाबो के तरीके से और मेरे मेरे गुलाबो के खासियत तो माशाला बहुत है जटपड़ ख त्यार करते हैं यह मेरे ने टीन पॉप आलक लिए जो में धो के साफ करके काट कर रेक चुकी हूं और इसको आम कोकर में डाल देंगे पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे इसमें और मैंने काटनुय लस्तन लिया है एक लस्तन के पूरे फूले और अधर रखें जम इसमें डाल डाल देंगे और 5-6 हरी मिल्चे इसमें हम डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे बाद में आधा चम्मच इससे जाधा ने डालना है और इसे हम ढखकन लगा के चूले पर रख देंगे 10-15 मिंट आपको पकाना इसे सिम पर पकाएं जड़ते हैं चूले पर बिल्कुल ना रखें डखकन लगा के हमने रख दिया है चूले पर देखें हमारा उबल चुका है और हमने इसको ठंडा भी कर लिया और हम इसको पीसेंगे जादा बारिक निकरना है बस दरदरा रखना बहुत बारिक अच्छा नहीं लगता है इसको हम पीस लेंगे हमारा पेच चुका है देखें पालक पनी रही है अलग रख लिया हमने पालक पीस के बिल्कुल रख दिया है अलग तरिका से जीरा डाला हमने तेल में थोड़ा सा पान तेल लेना हमें ज्यादा नहीं इसमें हम आदर चमच अदर कलसरन कर डालेंगे जादा अगया तो इसलिए मैंने कम कर दिया और इसकी थोड़ा हलके बनाई करेंगे जादा बनाई नहीं करनी अदर कलसरन को जादा बहुनना नहीं चाहिए कि हएंबं के इसमें परेंगे परिसे थोड़े से एंपने सबनेदिने परिसे हें थोड़े सी धीडें से धलist स्वर इंट्रasse कुल समें जेनिने तॉर यह ख़ी में दन पीडे ने दिना लोगा एक अधी कनद में शोल के विल्गाइद करना ने दो करने झीएंगे और इसको भूनेंगे हम बिना पाने डाले भूनाई करेंगे इसकी इसी तरह तेल में हलकी आच पे बहुत सिम पे इसकी हम भूनाई करेंगे जलने भी नहीं देंगे और इसकी भूनाई कटते रहेंगे हलके हलकी आच पे देक़े मेरे बिलकल ने जला है फिर घूछा रखा तो हम बालक आना रहा हो छसे पीतkommen CT were आजा के लिए छितले पालक जो जो पीसाबा हो रखा था अमारा वह लिए पिर बता रह Salz tudo को पालक महीं नहीं मुछली में डाले आधसे हो तो सब्सक्राम Красव蘿ल दालना मेरे plants to look तो हम पकाएंगे सारा मसाला अच्छी तर यह से मिक्स कर देंगे पालक में और इसको हमने पकने रख देंगे बुस्ते आज पर नहीं पकाना है हलके हलके आज पर इसको पकने देना है अब कवर करके पांच मिनट के लिए छोड़ दीजाएं अच्छी तरीकर से और इसकी बुनाई करते रहने हमें पानी सूख जाइस का ज्यादा नहीं हमें रखना है पानी खोल के देखते रहे हैं बुन चुका है हमारे मसाले में अच्छी तरीकर से पक चुका है अब हमें पालक पानी छोड़ता है पालक बीटा बहुत पानी छोड़ता है तो इसलिए पहले इसको में पानी डाला जाता है अब हम पनीर इसमें डाल देंगे और दो-तिन मिनट के लिए इसको चला के दो-तिन मिनट के लिए इसको कवर करके छोड़ देंगे क्योंकि पनीर भी पानी छोड़ता है नहीं पानीर पानी नहीं छोड़ता लेकिन पनीर को पकने के लिए थोड़ी दिर हम छोड़ेंगे इसको कवर कर दिया आप देखिए बिल्कुल कुछ भी हो गया यह तैयार है और पालक पनीर खाके बताईएगा जरूर कैसा बना है अब इसमें हम उपर से नमक डाल देंगे इसलिए मैंने कहा था पहले कि नमक पालक में डाला था मसाले में नहीं डाला था क्योंकि मुझे आखिर में मुझे नमक यह डालना होता है अमुल लोग करीम भी डालते हैं मुझे अमुल पसंद है डाल के इसको चुला बंद कर दिजिए कवर कर दिजिए देखिए हमारा पालक पनीर बनके तयार है आप लोग इसे बनाईएगा जरूर खाईएगा और बत किस्ती जानने के लिए और हमारा हमें सपोर्ट कीजिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए दुआ हमें याद दखिएगा अलाह आफिस